हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सबका और एक नए वीडियो में, जहां पे आज हम पढ़ने वाले हैं स्टैंडर्ड 8 का चैप्टर नंबर 16 light. तो बच्चों ये चैप्टर स्टार्ट करने से पहले पहले इस चैप्टर के इंपॉर्टेंस के बारे में जान लो। ये चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट है कि हम स्टैंडर्ड 6 में भी इस चैप्टर को पढ़े थे, स्टैंडर्ड 7 में भी हम लोग इस चैप्टर पढ़े थे और स्टैंडर्ड 8 में भी हम लोग इस चैप्टर पढ़ रहे हैं। तो ये चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है आप लोग जान सकते हो, या फिर आप चल के आगे चल के स्टैंडर्ड 10 में भी, इवन if आपका 12 में भी ये चैप्टर जो है आप पढ़ने वाले हो। तो बच्चों इस चैप्टर को अच्छे से समझने की कोशिश करना। तो ये चैप्टर शुरू करने से पहले मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं कि light क्या होता है। अगर सबसे पहले इस चैप्टर को शुरू करते हैं, what is light, इसको तो एक्चुअली डेफिनेशन के हिसाब से तो समझ नहीं सकते, बट light क्या हो सकता है हम लोग देख सकते हैं। तो एक क्या होता है, जैसे कि ये इमेज आपको दिख रहा है, तो मैं आपसे पूछता हूं कि आप क्या देख पा रहे हो, इस इमेज में आपको क्या दिख रहा है? तो आप लोग बोलोगे कुछ भी नहीं दिख रहा है, बट जैसे कि इस कमरे का या फिर इस फिगर, फिगर का हम अगर light ऑन करते हैं तो आप लोग बहुत सारे चीज जो है वो देखने, देख सकते हो। या फिर मैं लाइट्स ऑन किया, इसका मतलब क्या होता है, लाइट्स क्या है? तो लाइट्स कुछ नहीं बच्चों, ये एक सोर्सेस ऑफ एनर्जी है, ये एक एनर्जी का एक सोर्स है which make us to see the things. Light is a form of energy या फिर sources of energy which help to sense of vision, जिसके वजह से हम लोग देख पाते हैं। इस फिगर में जैसे बच्चों light नहीं था तो हम लोग जो है कुछ भी चीजें नहीं देख पा रहे थे, बट जैसे कि light हम लोग ऑन करते हैं तो यहां से क्या होता है, हमें सारे के सारे चीजें जो होते हैं यहाँ पे क्लियरली हमें दिखते हैं। तो light क्या हो गया, ये एक फॉर्म ऑफ एनर्जी होता है जो हमें देखने में हेल्प करता है, help to see the things. तो अभी बात आता है कि इसके पहले लाइट्स ऑफ, मतलब light ऑन करने से पहले हम लोग क्यों चीजों को नहीं देख पा रहे हैं? क्योंकि इस रूम में जितने भी चीजें रखे गए हैं बच्चों, जैसे कि ये बुक हो गया, ये चेयर, ये आपका कैलेंडर हो गया, ये पेड़ पौधे, जितने भी चीजें आपके सामने रखा गया है, ये सारे के सारे ऐसे ऑब्जेक्ट हैं जिनका खुद का लाइट्स नहीं है, जिनके पास खुद का light नहीं है, वो किसी के हेल्प से वो लोग चमकते हैं या फिर हमें, हम इनको देख पाते हैं। तो यहीं पे इन चीजों को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है बच्चों। जिन ऐसे ऑब्जेक्ट या फिर ऐसे चीज जो जिनके पास खुद का light होता है बच्चों, इनको क्या कहा जाता है, luminous object. जैसे कि सन हो गया, यहां पे जैसे इलेक्ट्रिक बल्ब हो गया, हो गया, आग हो गया, इन सबके पास क्या होता है बच्चों, इनका खुद का light होता है, they have their own light.
और जिस भी ऑब्जेक्ट के पास अपना खुद का light होता है तो उसको क्या कहा जाता है बच्चों? luminous object कहा जाता है। एट द अदर हैंड जिनके पास अपना लाइट्स नहीं होता इनको क्या कहा जाता है? non luminous object. हो गया। तो ये क्या होता है? They do not have their own light, but जब भी, भी इनके ऊपर किसी अदर सोर्स से light रिफ्लेक्ट करता है या फिर light आके गिरता है, जैसे कि इस फिगर में आप लोग देख पा रहे हो, हम लोग लाइट्स ऑन किए, ये लाइट्स के रे जो है हर तरफ जो है वो बिखरने लगे, हर तरफ जो है वो आने लगे और हमें जो है एक एक चीज क्लियरली विजिबल होने लगा। Light का रेस आया, चेयर पे गिरा तो हमें चेयर जो है वो क्लियरली दिखने लगा। Light का रेस आया, इसी प्लांट के ऊपर गिरा तो प्लांट जो है हमें क्लियरली दिखने लगा। तो क्या हो सकता है? The object which do not have their own light, <clears throat> इनके पास खुद का light नहीं है, but they are visible due to the light they reflected. हो गया, जिस जो भी लाइट्स उनके ऊपर गिरता है और रिफ्लेक्टेड होने के बाद हम जो है सारे के सारे चीजों को हम इजीली देख पाते हैं बच्चों। तो how we can see the object, हम लोग एक किसी भी चीज को हम देखते कैसे हैं? इस फिगर के हिसाब से आप लोग देखने की कोशिश करो, जैसे कि ये एप्पल को जो है हम अंधेरे में रखते हैं, बट जैसे कि हम बाहर या फिर सन के एक्सपोज में लेते तो क्या होता है, सन से बहुत सारा light जो है यहाँ पे आके इस एप्पल के ऊपर जो है वो गिरते हैं और एप्पल क्या करता है, वो light को रिफ्लेक्ट करता है। ये क्या करता है, light को रिफ्लेक्ट करता है, तब जाके हमारा आईज जो है वो देख सकता है इस एप्पल को। समझ में आया बच्चों? तो क्या हो गया, सबसे पहले एक सोर्स रहता है, सोर्स से light आता है, किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर गिरता है, एक ऑब्जेक्ट के ऊपर गिरने के बाद उस वो light जो है वो रिफ्लेक्टेड होता है किसके ऊपर, जो देखता है या फिर हमारे आईज में, तब जाके हम सारे के सारे चीजें देख पाते हैं बच्चों। लेट सपोज अगर ये सोर्स को ही हम लोग बंद कर देते हैं, जैसे कि इस फिगर में हम light को ही, यहाँ पे मेन सोर्स ऑफ light कौन क्या था, बल्ब था, उसी बल्ब को ही हम लोग जैसे बंद कर दें, ये सारा का सारा रूम जो है वो क्या हो गया, डार्क हो गया, अंधेरा हो गया। तो अगर हमें किसी भी चीज को अगर देखना है तो एक ray of light या फिर सोर्स ऑफ light जो है वो जरूरी है बच्चों। समझ में आया? <clears throat> Light क्या होता है कि एक फॉर्म ऑफ एनर्जी होता है जो हमें देखने में हेल्प करता है। हो गया। तो खुद इन लोगों के पास खुद का light कहां से आता है, जिनके पास खुद का light होता है इनको luminous object कहा जाता है, जिन लोगों के पास खुद का light नहीं होता उनको non luminous object कहा जाता है। और हम कैसे देख पाते हैं, बाय द प्रोसेस। हम लोग जो है वो as a result of reflection की वजह से हम लोग सारे के सारे चीजें जो होते हैं हम इनको देख पाते हैं बच्चों। समझ में आया क्या होता है जो? तो बच्चों आगे बढ़ते हैं। बार बार जो मैं <clears throat> ये टर्म यूज कर रहा हूं reflection, reflection ऑफ light, तो ये रिफ्लेक्शन है क्या? जैसे कि इस फिगर में भी हम लोग देखे थे, light आया एक ऑब्जेक्ट के ऊपर गिरता है और ये ऑब्जेक्ट जो है वो light जो है वो रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। तो एक्चुअली क्या हुआ यहाँ पे, <clears throat> लेट्स सपोज ये एक सोर्स है और यहाँ पे सन से कुछ लाइट्स आ रहा है, ये सन का light जो है वो यहाँ पे गिरा और ये जो है किसी और डायरेक्शन में जो है ये रिफ्लेक्ट कर गया। तो हम इसको क्या बोल सकते हैं? The bouncing back of the light हो गया, the phenomenon of the light और बाउंसिंग ऑफ द सरफेस, मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट में टकराने के बाद ये जो light जो बाउंसिंग बैक होता है या फिर बाउंस करके आपका जो है वो किसी और डायरेक्शन में चला जाता है, इसी को ही क्या कहा जाता है बच्चों? रिफ्लेक्शन ऑफ light. और इसी रिफ्लेक्शन की वजह से ही हम सारे के सारी चीजों को जो है वो देख पाते हैं। समझ में आ रहा है बच्चों रिफ्लेक्शन क्या होता है? रिफ्लेक्शन कुछ नहीं, the bouncing back of the light. जब भी ये किसी सरफेस के ऊपर या किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर ही गिरता है तो क्या करता है, वो light को बाउंस बैक कर देता है और उसी फेनोमेनन को रिफ्लेक्शन ऑफ light बोल के कहा जाता है बच्चों। तो ये रिफ्लेक्शन भी जो होता है बच्चों, ये भी दो तरह का होता है, एक होता है रेगुलर रिफ्लेक्शन और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। तो रेगुलर रिफ्लेक्शन क्या होता है? अगर एक सोर्सेस ऑफ light, जैसे कि हम लोग बात करते हैं, ये एक प्लेन सरफेस है और सारे के सारे लाइट्स अगर पैरेलल, क्योंकि light जो भी, भी आपका पैरेलल light जो आता है, ये सारे के सारे एक सरफेस के ऊपर गिरते हैं और ये लोग क्या होते हैं, रिफ्लेक्टेड बैक पैरेलल, वो लोग पैरेलली ही वो लोग आते हैं और पैरेलली वो लोग रिफ्लेक्ट कर जाते हैं। उसी को ही क्या कहा जाता है बच्चों? रेगुलर रिफ्लेक्शन और we can say the specular reflection भी इसको कहा जाता है। और इस तरह के रिफ्लेक्शन कौन-कौन शो करते हैं बच्चों? जैसे प्लेन मिरर हो गया, स्टील वाटर हो गया, ये सारे के सारे क्या करते हैं, रेगुलर रिफ्लेक्शन शो करते हैं। और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन क्या हुआ, जस्ट उसका उल्टा, जैसे कि पैरेलल light अगर किसी इरेगुलर सरफेस के ऊपर गिरते हैं तो वो लोग क्या करेंगे, the back into all direction, वो जो है एक दूसरे को इधर उधर भागना चालू कर देंगे। उसी को ही क्या कहा जाता है बच्चों, इरेगुलर रिफ्लेक्शन। और ये हमें कहां पे देखने के लिए, ट्री हो गया, इवन इफ ह्यूमन हो गया, ये सब वॉल ऑफ द रूम हो गया, ये सारे के सारे जो है डिफ्यूज रिफ्लेक्शन शो करते हैं। जैसे कि इस फिगर में आप लोग देख पा रहे हो रेगुलर रिफ्लेक्शन, ये सारे के सारे light के जो रेज जो होते हैं बच्चों, ये सारे के सारे कैसे एक सरफेस के ऊपर गिरे और वो लोग पैरेलली ही क्या होते हैं, रिफ्लेक्टेड कर जाते हैं। इसी तरह का रिफ्लेक्शन को हम क्या बोलते हैं, रेगुलर रिफ्लेक्शन। और वही सेम अगर ये रफ सरफेस के ऊपर होता है तो ये जो ray of light जो होते हैं वो रिफ्लेक्टेड करेंगे किसके, अदर अलग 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 डायरेक्शन में ये लोग भागना चालू कर देंगे। तो समझ में आया बच्चों रिफ्लेक्शन क्या होता है? तो ये जो रिफ्लेक्शन होता है बच्चों, ये भी एक लॉ के ऊपर काम करता है जिसको हम लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन बोल के कहेंगे। तो आप लोग मुझे एक बार कंफर्म करोगे रिफ्लेक्शन क्या होता है, समझ में आया कि नहीं बच्चों? <clears throat> रिफ्लेक्शन क्या होता है? The bouncing back of the light.
हो गया। और reflection की वजह से ही हम सारे के सारे चीजों को देख पाते हैं। Then again reflection is divided into two types. First is regular reflection and second is diffuse reflection. हो गया। Regular reflection is also known as, known as the specular reflection और diffuse reflection is also known as the irregular reflection. समझ में आया बच्चों? तो अभी देखते हैं ये जो reflection होता है ये कौन से लॉस के ऊपर ये काम करता है, किस लॉ के ऊपर ये काम करता है। तो देखते हैं लॉज ऑफ reflection. तो बच्चों लॉज ऑफ reflection जानने से पहले हम लोगों को कुछ टर्म्स क्लियर होना बहुत ही जरूरी है। तो सबसे पहला टर्म्स हम लोग देखते हैं कि क्या होता है incident ray. Incident ray मतलब जैसे कि ये हम लोग एक सरफेस लेते हैं बच्चों, ये एक कुछ भी एक सरफेस है। <clears throat> तो जो ray of light सबसे पहले आके इस पॉइंट पे या फिर किसी पॉइंट पे आपका टच करता है, इसी को ही क्या कहा जाता है बच्चों, incident ray. जो मेन सोर्स से जो light आता है इसी को हम लोग क्या बोल के कहते हैं, incident ray बोल के कहते हैं बच्चों। तो क्या हो गया, the light rays which strike on any surface, किसी भी सरफेस पे ये अगर स्ट्राइक करता है तो इसको हम incident ray बोल के कहते हैं। Then next आता है बच्चों reflected ray. यहां पे टकराने के बाद light जो है वो बाउंस बैक करेगा। हम लोग जैसे reflection में देखें light जो है वो बाउंस बैक करेगा किसी और डायरेक्शन में। तो ये रे को हम लोग क्या बोल के कहते हैं बच्चों, reflected ray. Reflected ray तो क्या होता है, the ray that come back from the surface, यहां पे टकराने के बाद जो लाइट्स रिफ्लेक्टेड होता है उसी को ही क्या कहा जाता है, reflected ray कहा जाता है। जो या फिर कम बैक करता है उसी को reflected ray कहा जाता है। Then next हमारा आ जाता है नॉर्मल। ये एक इमेजिनरी पॉइंट होता है बच्चों जहां पे incident ray आपका टच करता है या फिर जिस पॉइंट से आपका reflected ray आता है उसी पॉइंट को नॉर्मल बोल के कहते हैं बच्चों। ये जो डॉटेड लाइन जो होता है इसी को हम लोग नॉर्मल, ये एक इमेजिनरी होता है और ये हमेशा उसी सरफेस के साथ कितना एंगल क्रिएट करता है बच्चों, ये हमेशा 90 डिग्री एंगल क्रिएट करता है, 90 डिग्री ये हमेशा बनाता है बच्चों। तो नॉर्मल क्या हो गया, एक परपेंडिकुलर लाइन, किसी भी सरफेस या चाहे वो मिरर है चाहे वो किसी भी सरफेस में जो 90 डिग्री बनाता है उसी को ही हम लोग क्या बोल के कहते हैं, नॉर्मल बोल के कहते हैं। Then तो एंगल ऑफ इंसिडेंट, तो एंगल ऑफ इंसिडेंट क्या होगा, the angle between the normal and the incident ray. ये एंगल को बच्चों क्या कहा जाता है, एंगल ऑफ इंसिडेंट, और इसको डिनोट किया जाता है क्या, एंगल ऑफ आई बोल के डिनोट किया जाता है। तो ये क्या हो गया, the angle between the normal and the incident ray is known as the angle of incident. उसके बाद एंगल ऑफ reflection, वही same, the angle form between the reflected ray and the Reflected ray and the normal is known as angle of reflection. इसको हम लोग आर से डिनोट करते हैं बच्चों। समझ में आया? तो अभी ये टर्म को जो है बच्चों आप लोग पूरा अच्छी तरह से समझ लो। incident ray क्या होता है, रिफ्लेक्टेड रे क्या होता है, नॉर्मल क्या होता है, angle of incident, angle of reflection. इतना जानने के बाद हम लोग चलते हैं बच्चों लॉज ऑफ reflection. तो लॉज ऑफ reflection क्या होता है, what is laws of reflection? तो इसका भी दो लॉ होता है बच्चों। तो सबसे पहला लॉ क्या होता है, <clears throat> तो angle of incident is equal to the angle of reflection. तो light हमें कभी भी किसी भी सरफेस पे अगर गिरता है तो हमेशा क्या करता है, द एंगल ऑफ इंसिडेंट, ये वाला एंगल ऑलवेज इक्वल टू होता है किसके साथ, एंगल ऑफ reflection के साथ। लेट्स सपोज यहां पे हम लोग बात करते हैं, एक अगर ये 45 डिग्री अगर बनाता है बच्चों, ये अगर 45 डिग्री बनाता है तो एंगल ऑफ reflection भी कितना होगा, ये भी आपका 45 डिग्री होगा। और ये लॉ आपका वही बोलता है, the first law of reflection say that the angle of incidence is equal to the angle of reflection. ये था आपका पहला लॉ बच्चों। देन सेकंड लॉ क्या बोल के कहता है, सेकंड लॉ कहता है कि the incident ray reflected and the and the normal and the point of incident it's all the lie in a same plane. ये तीनों के तीनों incident ray हो गया, नॉर्मल रे हो गया या फिर रिफ्लेक्टेड रे हो गया, ये तीनों के तीनों एक ही पॉइंट पे लाई करते हैं या फिर सेम प्लेन पे ही ये लोग लाई करते हैं बच्चों, या फिर वो लोग एक ही पॉइंट पे वो लोग एग्जिस्ट करते हैं। तो ये था बच्चों एक overall idea about the laws of reflection. तो अभी तक हम लोग क्या-क्या पढ़े बच्चों, सबसे पहले हम लोग देखिए कि light क्या होता है, क्योंकि ये सोर्स ऑफ एनर्जी होता है। और नेक्स्ट हम लोग देखिए कि reflection क्या होता है, reflection के टाइप्स क्या होते हैं, कौन-कौन से टाइप्स के reflection होते हैं। देन लॉज ऑफ reflection हम लोग देखिए। और लॉज ऑफ reflection पढ़ने से पहले हम लोग कुछ टर्म्स के बारे में पढ़े। तो बच्चों ये चैप-, ये पार्ट आपको समझ में आया। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए और हमारे वीडियो आगे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं इस चैप्टर के नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।